एक हीरो चला गया बोजन समाज का एक सिपाही हमेशा के लिए चला गया जाते वक्त भी सीने पर बस्पा का जंडा और बाबा सहिब के सिखनीचर की चाप छोड़ गया एक ऐसा मिशनरी योधा जिसके जाने से बस्पा दिक्षमायवती भी परेशान हो गई हीरो चला तो गया लेकिन करोडो दिलों में अपनी याद छोड़ गया दक्षिन भारत में बाबा सहिब का पैगाम फैला रहे तमिलाडू बीस पी के अद्धिक्ष के आमस्ट्रोंग को अंतिम बार जैभीम कहने के लिए लाखों लोगचे नहीं पहुंचे बुद्धम, शर्णम, गच्छामी और जैभीम के नारों के साथ समर्थों ने अपने हीरो को अंतिम विदाई दी चनही में के आमस्ट्रोंग की अंतिम यात्रा कि ये तस्वीरे गवा हैं कि लोगों के दिलों में उनका क्या रुत्बा था आमस्ट्रोंग के जाने से ना सिर्फ उनका परिवार बलकि पूरा भाजन समाज गमगीन है आप इसका अंदासा इन तस्वीरों में लगा ये मशूर फिल्म मेकर पारंजीत आमस्ट्रोंग के जाने की खबर सुन फफख फफख कर रोने लगे आमस्ट्रोंग भले ही चले गए हो लेकिन उनकी विरासत हमेशा याद की जाएगी यही पैगाम लेकर बहुजन समाज पार्टी के मुखिया बहन कुमारी मायवतीचे नहीं पहुँची उन्होंने आमस्ट्रोंग को सलाम किया और बहुजन आंदोलन में उनके योगदान को याद किया आमस्ट्रोंग की पतनी और बेटी के सिर पर हाथ रख कर बहनची उन्हें ये समझाने की कोशिश करती नजर आई कि आप अकेले नहीं है कभी आमस्ट्रोंग ने अपनी ननी बेटी को बहनची की गोद में सो पा था लेकिन अब इस ननी बच्ची के सिर से पेता का साया उठ चुका है शुकरवाज शाम को चेनई में आमस्ट्रोंग के घर के बाहर छे लोगों ने उनकी हत्या कर दी थी उन पर धारदार हत्यारों से हमला किया गया था आमस्ट्रोंग तमिलाडो में दलित बहुजन समाज के एक मजबूत आवास थे डुक्टर अम्बेटकर और मान्यवर काशिराम सहब को अपना आदश मानने वाले आमस्ट्रोंग दक्षिन में बहुजन मिशन की पता का फैरा रहे थे लेकिन मनुवादियों को उनका ये अंदाज पसंद नहीं था तमिलाडो की स्टालिन सरकार एक बहुजन हीरो को बचाने में नाकाम रही और इस वारदात ने दर्विड मोडल पर भी घंभीर सवाल खड़े कर दिये बस पाध्यक्षन इस वारदात की सीबियाई जांच कराने की मांग की है लेकिन क्या स्टालिन सरकार इतनी हिम्मत जुटा पाएगी आमस्ट्रों के अत्यारों को सक्ट से सक्ट सजा मिलने चाहिए ताकि फिर भहुजन समाज अपना ऐसा हीरो ना खोए हम उनके संगर्ष और योगदान को नमन करते हैं आप उन्हें कैसे याद करते हैं कमेंट करके जरूर बताएं